तो आज हम करेंगे, के नॉर्म टीचे की तो आज हम बात करेंगे, के नॉर्मेंक्लेचर की वह हम देख लेते हैं, नॉर्मेंक्लेचर नॉर्मन टेचर of ketones अच्छा वही जैसे last time हमने का था LD head को नाम देने के दो तरीके थे एक तो common names था एक तो और दूसरा जो था हमारे पास वो क्या था वही आई यूपेक नेम था इसी जाना same ketones की बात करेंगे एक हमारे पास क्या आएगा जी common names और दूसरा जो आएगा हमारे पास वो कौन सा होगा are you pack names हज़ज़ जी बात कर लेते हैं further हम इस बात को continue करते हैं हम किस तरह की tone को common name के थूरू नाम दे सकते हैं तो last time हमने LD head के बारे में बात की थी कि कार्बॉक्सिक एसिड से कोर्सपॉंड करके कि कौन सा इसिड हम अगर LD head का A carbon यूज़ करें तो कॉर्बॉक्सिक एसिड के भी A carbon इस्तमाल करेंगा ऐसा इसिड जो की जिसमें A carbon हो लेकिन आप ऐसी की tone की बात नहीं है common name में अब common name जैसे हमें पता है इसका general formula की बात कर लें तो general formula हमें पता है क्या है कि कार्बनायल दरम्यान में और दोनों साइट पे अलकायल ग्रूप ठीक हो गया ना अलकायल ग्रूप है कि बाई कि टोन का ओ सुरी यह है सुरी general formula की टोन का अब देखें आगे फर्दर हम बात करते हैं अगर कार्बनायल ग्रूप के दोनों साइट पे मिथायल ग्रूप हैं तो इसका common name क्या होगा कितने मिथायल ग्रूप हैं भई कार्बन नम्बर वान एन इस वन इस टू यह तो हम नम्ब्रिंग तो ऐसे करेंगे आई यू पैक में लेकिन मैं अब जनरल बतारी हूं कितने मिथायल हैं एक और दो मतलब कार्बनायल ग्रूप के दोनों साइट पे दो मिथायल ग्रूप हैं तो नाम से पहले हमें डाई का जो प्रिफिक्स है वो इस्तमाल करना होता है कि जितने होंगे अगर टू है थ्री है फोर एंड और जो जितने होंगे अगर यहां पे दो है तो हम इसके लिए इस्तमाल करते हैं डाई और कितने क्या है भई मिथायल दाई मिथायल मतलब दो मिथायल लगे होंगे हैं डाई मिथायल डाई मिथायल क्या होगा जी KITON KITON को हम डिस्कस कर रहे हैं न तो हम क्या कर देंगे इनका जो नाम है Parent Name Last Pay KITON DIMETHYL KITON ये हमारे पास Common Name में एक असान तरीका असान से बहुत ज़़ा असान है जी इसको देने का तरीका ये हो गया अब देखें बाई further हम बात करते हैं एक और example की Carbonyl group है उसके एक side पर methyl group है और दूसरी side पर हमारे पास क्या है ethyl group है CH2 और CH3 देखे वई एक side पर ये हमारे क्या होगी methyl ये जो है अमारे पास क्या है जी methyl है और हमारे पास ये तना portion है ये क्या है ये है इथाइल अच्छा जी, अब इथाइल है, कार्बनाइल ग्रुप है जाइट सी बात है, कार्बनाइल ग्रुप के दोनों साइड पे कार्बनाट है, किटोन की बात हो रही है तो अब क्या होगा, अब इसका नाम देने का तरीका क्या होगा कि alphabetically कौन पहले आता है E पहले आता है कि M पहले आता है तो obviously भई Alphabetically E पहले आता है तो हम पहले ethyl लिखेंगे ethyl फिर बाद में लिखेंगे methyl और किसको हम discuss करें है कौन पेरेंट नेम है ketone obviously तो हम ethyl, methyl ketone इसकी बात करें है तो ये इसका common name असान तरीका इसको नाम देनेगा कि इथायल, मिथायल, किटोन किसे नाम ने नाम दिया कि मैं रपीट करने लगी हूँ common names को सबसे पहले हमने बात कि किटोन का general formula क्या होता है कार्बिनल ग्रूप है कार्बिनल ग्रूप के दोनों साइड पे अगर alkyl group means carbon directly attach होंगे तो वो किटोन में आएगा first example मैंने बताई आपको मैंने का कि दोनों carbon group के दोनों साइड पे methyl group हैं तो उसका नाम देने का असान तरीका ही होता है कि कितने group attach है उसका जो prefix है वो सबसे पहले होना चाहिए कितने attach हैं दो हैं तो दो को दाई कहते है दाई और क्या attach हैं भाई कों से group है methyl दाई मिथायल और जो parent name है वो हमेशा last प्याता है ये example number one होगी ये example number two की बात कर ले अब कार्बनाल group के दोनों साइड पे क्या है एक methyl group attach है और एक क्या है इथायल group अब confirm ये होती है कि इनको नाम देने के क्या तरीका होगा कि पहले हम methyl लिखें कि इथायल लिखें तो mostly लोग पते है कि अगलती कर दे रहे कि छोटा group है वो पहले लिख लें like methyl पहले लिख लें और फिर बाद में इथायल लिख लें लेकिन बटा ऐसा नहीं होता क्यूंकि अलफाबेटिकली ओर्डर को हमने फॉलो करना होता है ये रूल होता है कि आई यूपैक में sorry common names में कि हमने मिथायल जो है वो अलफाबेटिकली बाद में आता है M पहले E आता है तो जो पहले आता है उसको हम लिखेंगे जाइसी बात है पहले ही लिखेंगे इथायल बेशक वो जितना मरजी बड़ा सबस्टिटर्ण क्यूं ना हो इथायल मिथायल देन किटोन तो ये बेसिकली नाम देने के तरीके हैं यहां पर मैं बता दूँ किए अगर कर्बनेल ग्रूप के कर्बनेल ग्रूप के दोनों साइड पर इक्वजी अलकायल ग्रूप अटेच होंगे इक्वजी जो डिस्ट्रिबूशन उनकी होगी अलकायल ग्रूप की तो ऐसे की टोन्स को हम कहते हैं symmetrical ketone जैसे कि एक्जामपल आपके सामने कार्बनल ग्रुप है उसके दोनों साइट पे एक-एक मिथायल है लेकिन यहाँ पर देखें कार्बनल ग्रुप है एक साइट पे मिथायल है और एक साइट पे दो कार्बन हाइडरोजन की जो हीडोकार्बन चेन है वो दो कार्बन इथायल है अब एक साइट पे एक सब्सक्राइट कम है अनिक्वल है ना डिस्टिबिशन कार्बन ग्रुप के दोनों साइट पे इक्वल डिस्टिबिशन नहीं ही अलकायल ग्रुप की तो ऐसी जो हमारे पास compound आते हैं उनको हम कहते हैं अनसिमेट्रिकल की टोन्स अनसिमेट्रिकल की टोन्स होते हैं भई यह हमारे पास क्या आ गया यह की टोन के common names का आपको बता दिया कि किस तरह नाम देते हैं common names की टोन के होपसों यह सब points नहीं आपको clear हो गये कुछ है सच नहीं है ज़्यादा मुश्किल कुछ भी नहीं है इसमेट्रिकल की टोन्स नाम से पता चल लेए सिमेट्रिकल के हैं बेसिकली अगर लफसी तरजमा देखें कि एक तर्टीब के साथ होगी लेकिन आम सिमेट्रिकल जिसमें तर्टीब नहीं होती है तो इकल धिस्टृबशन नहीं होती है तो वह उन्सिमेट्रिकल होते है अब बेटा हमने बात करनी है नेक्स जो है वो आयजयूपैक नेम्स के बारे में हम बात करेंगे तो वो देख लेते हैं अच्छा वर्याइड्टीव आइए यूपेक नेम्स जैसे यजे जैसे ये से यो हैल्कान के अब होगय ख़ए। अब ख्याय यह LD-HID की बात करी हूँ मैं यह LD-HID की मैंने बात की है अब किटोन की बात कर ले तो किटोन में क्या होगा अलकेन लिखें, अलकेन से डिराइफ करेंगे क्या अलकेन है ना, अलकेन का जो लास्ट वाला E है वो O N E में कनवर्ट हो जगा मतलब अलकानोन अलकानोन हो जगा और यहां पे अलकानल हो जगा ठीक है भई यहां पे LD-HID की टोन के दो डिफरेंट कैसिस हैं, LD-HID में हमने बात कि थी जो अलकेन से हमने नेम्स डिराइफ किये थे, जो आईउपैक नेम्स थे, वो क्या होता है उसका, जो उसका E है वो AL में कनवर्ट हो जाता है चेंग हो जाता है, कि टोन की बात कर ली जाए, तो कि टोन का जो E है वो O, N, E में कनवर्ट हो जाता है इसको हम देखते हैं, इसकी बात करते हैं तो हमने पास जो फॉस्ट एक्जाम्पल है वो है CH3 आयू पहे की बात कर रही हूं कार्बनल रुप दर्मियान में दोने साइट पे हमारे पास क्या है CH3, CH3 जिसको हमने common name में का था dimethyl ketone लेकिन अब क्या देखो यहां counting करो कितने number of carbons है carbon number 1, carbon number 2 and carbon number 3 यहां पे क्या है वही carbon number 3 3 को आप कहते हैं अगर अलकेन की बात की जए प्रोपेन अब प्रोपेन जो देखें भई तीन कार्बन वाले को क्या कहते है जी प्रोपेन अब इसका जो लास्ट वाला E है वो किदर convert हो जगा O and E में तो यह बंजेगा हमारे पास प्रोपानोन ठीक है ना भई यह हमरे पास नाम आगया प्रोपानोन तो अब प्रोपानोन की बात करें हम किस तरह तीन कार्बन है इसका नाम देने के क्या तरीके है यहां पर देखें भई दूसरे कार्बन पे कार्बनल ग्रूप अटेश है ठीक है ना 2 प्रोपानोन अब देखें उसका नाम देने का क्या तरीक है जो कार्बन नमर 2 पे जो है वो क्या है तो हम क्या लिखेंगे 2 प्रोपानोन जो ओन नहीं है इसे पता चल रहा है कि यह की टोन का एक मेंबर है तो जिसके जो कार्बनल ग्रूप के साथ दोनों साइट पे क्या लगे हैं का अलकायल ग्रूप तो हम यह देने का इसका तरीक है नाम आगे फर्दर हम एक्जांबल की बात कहे लेते हैं अच्छा जी यहाँ पर मेरे पास मैं लिख लेती हूँ कोई CH2 शरी CH2 and CH3 CH3 अच्छा बेटा देखो हमने अब काउंटिंग यह भी याद रखने है आपने आयोपैक में काउंटिंग वहां से स्टार्ट करनी है जहां पे कार्बनल ग्रूप करीब हो तो आप देखो कार्बनल ग्रूप कहां से करीब है अगर देखा जाए इस साइट से करीब है कि इस साइट से करीब है तो ओवियसली बेटा जो कार्बनल ग्रूप यहां से देख लेए नम्बरिंग करके देख लेए तो इस साइट से नम्बरिंग करके देखें तो इस साइट से करें तो कार्बनल ग्रूप पर कार्बनल ग्रूप आ रहा है अगर इस साइट से स्टार्ट करें तो थ्री कार्बन पर तो बेटा हमने उसको प्रेफर करना है जहां पर carbonel group जिस carbon के करीब होगा तो हम उस numbering को हमेशा prefer करेंगे तो देखें अगर यहां पर क्या इसका नाम किस तरह होगा 2 carbonel group, second carbon के उपड है न 2 और कितने carbon है, total 4 है 4 को हम butane कहते हैं, butane convert होजगा इसका जो E है वो O-N-E में convert होजगा टू ब्यूटा नोन टू ब्यूटा नोन आजी बई यहां तक हमारा जो है नॉमेंगलेचर आफ की टोन कवर हो जाता है इसको हमने देखना है फर्दर के मैं रपीर्ट सब्सक्राइसा कर देती हूँ कि कॉमन नेम से हमने क्या किया था कि कॉमन नेम जो बेसिकली कहां से हमने सिंपल लिखा कि टोन सामली आरो आर ठीक है उसका जनरल फार्मॉला है आर सी बॉंड़ विद ऑक्सिजन और फिर उसके बाद आर प्राइम तो यह उसका क्या है जी जनरल फार्मॉला उसके बाद में हमने बात की कि जी एनके नाम कैसे दे सकते हैं तो हमने चाउंटिंग करके अगर सेम कार्बन थे और अलकायल गरूप सेम थे तो हम दे अनको डाई कर दिया कि दो मिथायल ग्रूप है हमने डाई मिथायल की टोन का नाम दे दिया अगर biggerंट ग्रूपस टेजट थे eek side पे methyl था, एक side पे methyl था, तो हमने prefer जो alphabetically पहले आता है, उसको सबसे पहले लिखा जाए और जो बाद मी आता है, हमारे बास क्या हो गया, Athyl, methyl ketone हो जाता है, insecure हमने unsymmetrically and symmetrical ketone की बात की, हमने उसमें क्या काई Só symmetrical वह होते है जो Bharatenos group के दोनों side पे equal alkyl group attached होंगे, उनको हम क्या कहेंगे? symmetrical ketone और अगर हमने बात की unsymmetrical की, तो unsymmetrical बेटा वो होते हैं जो carbonyl group के एक side पे unequal distribution हो, एक side पे अगर methyl है तो दूसरी side पे ethyl हो, मतलब जाए सी बात है hydrocarbon chains है, तो अगर एक side पे कम हो, एक side पे ज़्यादा हो, इसको basically ग्रिखिक नीजिकिल मेरे के लिजिक नेडेरी ह mo तो आइज दुक मेरे की और तो इसरह मेरेकर मीजागा नाम से करने त्रेके मेरे के पहले कांऊंटिंग करनी दूहिंग हम कार्बन अलुप कि किरिगे कि जिस साइट से कार्वनल ग्रुप करीब होगा हम उस कार्वन को कार्वन नबर वन कंसिडर करेंगे फिर इसके बाद जितने कार्वन उनको काउंट करके और अगर ब्यूटेन था ब्यूटेन में हमने लास्वाल उसका E जो है रिप्लेस कर दिया O&E के साथ तो इस तरह हमारा जो है एक नॉमन ग्लेचर आफ की टोन हतम होता है तो होपसो आप सब लों को ये पॉइंट्स क्लियर हो गए हो तो आप अच्छा पढ़िएगा अच्छे से याद कीजेगा तो ये कुछ जैनरल चीजे हैं जिनको समझना बहुत दुरूरी होता है ठीक है ओके बेटा जी नेक्स टाइम हम अपने प्रिपरेशन के साथ मिलते हैं एल्डी हाइडर की टोन में तो कल इंशाला आपने नेक्स टॉपिक को कॉंटिन्यू करते है तो इंशाला बात होती है बेटी नेक्स टॉपिक के साथ ओके जी बेटा अलाफिस टेक इराव यरसेल्फ वीडियो पसंद आई तो लाइक करें अपनी डाय कमेंट करें ऐसे ही मज़ीज वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आईकन दमाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन बेलता रहे